प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो में हमने कक्षा तीन का संस्कृत का पहला पाठ पढ़ा था, बालगीतम। यानी कि यहाँ पे आपको जैसे दिखाई दे रहा है, बालगीतम के बारे में हमने पढ़ा और उसे समझा भी था। तो प्यारे बच्चों, आज हम इसका अभ्यास कार्य शुरू करेंगे। जैसे यहाँ पे फ़र्स्ट में आपको दिखाई दे रहा है शब्दार्थ, यानी कि शब्द, कुछ यहाँ पे शब्द अर्थ दिए हुए हैं जिन्हें हम पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, पहला है अहम। अहम माने होता है मैं। अगला है करोमि। करोमि माने करता हूँ। अगला है नमामि। नमामि माने होता है नमन करता हूँ। हित। हित माने होता है भलाई। पितुओ। पितुओ माने होता है पिता का। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे कुछ शब्दों के अर्थ दिए थे जो हमने यहाँ पे पढ़े। प्यारे बच्चों, आगे अब शुरू करते हैं इसका अभ्यास कार्य। तो अभ्यास, तो यहाँ पे जो दिए हैं अभ्यासों का पहला प्रश्न है शब्दाना चित्र है समेल्यतो। यहाँ पे जो हैं शब्दों को चित्रों के साथ मिलान करने हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पे कुछ चित्र यहाँ पे आगे दिए गए हैं, तो इन चित्रों को हमने इन शब्दों के साथ मिलान करना है। तो यहाँ पे जैसे कुछ शब्द दिए हैं, माता, हरिह, पिता, गुरु। तो प्यारे बच्चों, इन शब्दों के साथ इन चित्रों का मिलान हमें करना है। प्यारे बच्चों, पहले हम यहाँ पे जो चित्र दिए हैं इन चित्रों को भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसे यहाँ पे पहला चित्र हमें दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे हरिह यानी कि हरि मान जैसे भगवान होते हैं, भगवान के हाथ में यहाँ पे शंख है, चक्र है, उनके सिर में मुकुट है, गले में माला है। तो इसका मतलब हरि माने होता है विष्णु। तो प्यारे बच्चों, अगला चित्र हमें दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कुछ आदमी का चित्र दिखाई दे रहा है। तो उन्होंने जैसे कमीज पहनी हुई है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे पिता, इन्हें हम मान सकते हैं पिता का चित्र है। यहाँ पे एक दिखाई दे रही है औरत साड़ी पहने हुए और बिंदी पहन लगाए हुए, तो इन्हें हम मान सकते हैं मा, माता। तो प्यारे बच्चों, अगला जैसे कि यहाँ पे कुर्ता पैजामे में हमें दिखाई दे रहे हैं, तो गुरु हम इन्हें मान सकते हैं। कंधे में इनका एक गमछा जैसा डला हुआ है, तो इन्हें हम गुरु मान सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब हम इनका मिलान करेंगे। जैसे पहले हरिह, हरिह, ये इनको हरिह के साथ मिलान कर देंगे। अगला पिता, तो पिताजी यहाँ पे पिताजी के साथ मिलान कर देंगे। अगला माता के साथ, अगला गुरु हो।
प्यारे बच्चों, अगला हमारा दूसरा प्रश्न है, पाठे निम्नलिखित शब्दा कतिवार प्रयुक्ता। तो क्या करना है इसमें हमें कि पाठ में निम्नलिखित शब्द कितनी बार प्रयुक्त हुए हैं। इस पाठ में जो यहाँ पे हमें शब्द दिखाई दे रहे हैं आगे, तो वो पाठ में कितनी बार आए हुए हैं उन्हें हमें गिनकर लिखना है। जैसे पहले शब्दा और यहाँ लिखनी है हमें संख्या लिखनी है। जैसे पहले नमामि, नमामि प्यारे बच्चों, जैसे नमामि शब्द यहाँ पे वन, यहाँ पे एक बार, यहाँ पर दो बार और तीन बार। तो प्यारे बच्चों नमामि शब्द हमारा तीन बार यहाँ पे आया है, तो हम इसे संख्या इसका लिख देंगे यहाँ पे तीन बार। अगला है सर्वदा। तो प्यारे बच्चों सर्वदा हमारा कितनी बार आया है उसे देखते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार। तो प्यारे बच्चों हमारा सर्वदा आया है चार बार, तो यहाँ पे हम लिख देंगे चार। अगला है करोमि। तो प्यारे बच्चों करोमि शब्द कितनी बार आया है उसे देखेंगे, एक बार, दो बार, तीन बार। तो प्यारे बच्चों करोमि शब्द आया है तीन बार, तीन बार। अगला है सादरम। सादरम जो है कितनी बार आया है? सादरम एक बार, दो बार। प्यारे बच्चों सा, सादरम आया है दो बार। प्यारे बच्चों अगला है मातरम। तो मातरम शब्द हमारा कितनी बार आया वो देखते हैं, एक बार, एक बार आया है मातरम, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक बार। प्यारे बच्चों अगला प्रश्न हमारा आता है सूची निर्माण कुरुत। अब हमको क्या करना है, इसमें सूची बनानी है। सूची बनाओ। जैसे यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं, यथा, वदामि, नमामि। अगला हम लिख सकते हैं इसमें पठामि, पठामि, पठामि। उससे मिलते जुलते सूची बनानी है शब्दों की। अगला है लिखामि, लिखामि, लिखामि। पढ़ना, लिखना, चलानी। अगला च, चलानी, चलानी लिख सकते हैं यहाँ पे। अगला है पचामी, पचामी, पचामी। खादामी, खादामी, खादामी। अगला है पिबामी, पिबामी, पिबामी। अगला है हसामी, ह सा मी, हसामी, हंसना। रोदामी, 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 रोना। अगला रक्षामी, रक्षा करना। अगला है पश्यामी, देखना। तो प्यारे बच्चों, इनसे मिलते जुलते हमने शब्द यहाँ पे कुछ बनाए, सूची का निर्माण किया। तो प्यारे बच्चों, अगला हमारा चौथा प्रश्न आता है उच्चा उच्चारण कुरुतो। आपको उच्चारण करो, यानी कि यहाँ पे कुछ लाइन आपको दिख रहे होंगे, तो इनको आपको खुद उच्चारण करना है। जैसे ऐसे, अहम मात्र नमामि, अहम पितर नमामि, अहम भ्रात्र नमामि, अहम हरि नमामि, अहम गुरु नमामि, अहम प्रिय वदामि, अहम स्वयं पठामि। तो प्यारे बच्चों, आपको ऐसे ही इनको उच्चारण करके रिपीट करना है दोबारा से। तो यहाँ पे आज आपका जो संस्कृत का जो पहला पाठ था वो उसका अभ्यास कार्य हम लोगों ने किया। तो प्यारे बच्चों, आप इसे खूब मेहनत करके पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। Thank you, धन्यवाद।